हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम सेंट्रल University of Hyderabad के mtech admission प्रोसेस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जिनको भी नहीं पता है उनको मैं बता दूं कि सेंट्रल University of Hyderabad के द्वारा mtech कोर्सेज ऑफर की जाती है और इसमें एडमिशन्स के लिए आपको Gate Score चाहिए। जिनका भी गेट क्वालिफाइड है वो बच्चे इस यूनिवर्सिटी में mtech कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं और ये एक काफ़ी अच्छा यूनिवर्सिटी है। जिन भी बच्चों का Gate Score लो है या फिर उनका कहीं NIT, IIT में एडमिशन नहीं हो पाता है तो वो बच्चे सेंट्रल University of Hyderabad को ऑप्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये यूनिवर्सिटीज़ में mtech कोर्सेज काफ़ी अच्छी होती है और इसका प्लेसमेंट भी काफ़ी अच्छा है। तो इसी यूनिवर्सिटी के बारे में आज हम कंप्लीट डिटेल्स में डिस्कस करने वाले हैं mtech एडमिशन्स के बारे में, और जो भी बच्चे यहाँ पे एडमिशन लेते हैं उनको स्टाइपेंड भी मिलता है इस यूनिवर्सिटी के द्वारा। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि आज का हमारा मेन टॉपिक क्या-क्या होने वाला है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि इम्पोर्टेंट डेट क्या है इस एडमिशन प्रोसेस के लिए। नेक्स्ट है कि आपका रजिस्ट्रेशन फ़ी कितना लगेगा इस यूनिवर्सिटी में अगर आप अप्लाई करते हैं तो। कौन-कौन से mtech कोर्सेज हैं जो इसमें ऑफर की जा रही है, उस कोर्सेज का क्या Eligibility Criteria है, उस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए गेट का हमारा कौन सा पेपर चाहिए और जो भी बच्चे का एडमिशन होता है उनको कितना यहाँ पे स्टाइपेंड दिया जाता है। जो भी बच्चे गेट क्वालिफाइड है वही बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मैं फिर से बता देता हूँ, जो भी बच्चे का गेट में मार्क्स कट ऑफ मार्क्स से ज़्यादा है वो बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं और उनको इसके लिए स्टाइपेंड भी मिलता है। तो आइए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। इसके अलावा अगर आपने हमारे चैनल पे काफ़ी सारा वीडियो अपलोड किया हुआ है गेट के बारे में, काफ़ी यूनिवर्सिटी और IIT में एडमिशन्स के बारे में, तक वो वीडियो अभी तक आपने नहीं देखा है तो वीडियो आप जाकर देख सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपके इस यूनिवर्सिटी का ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आप जैसे ही विजिट करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं M Tech PG admission PG programme 2024-26 admission notifications. तो जब आप चलिए हम इस नोटिफिकेशन को समझ लेते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है कि जो भी बच्चे गेट क्वालिफाइड हैं वो बच्चे यहाँ पे एडमिशन्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, mtech कोर्सेज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब हम इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम कौन-कौन से mtech ब्रांचेज हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि जो भी आपका एडमिशन्स के लिए अनाउंसमेंट हुआ था वो 18/4 को अप-, अ, अनाउंसमेंट किया गया था। जो भी ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिशन है वो 18/4 से ही स्टार्ट हो चुका है और जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन सबमिशन का वो है आपका 10/5। और जो tentative schedule for notification of result and admission, इसके बारे में भी बताया गया है। यहाँ पे देख लीजिए, notification of list of selected candidate for admission counselling, ये 22/5 तक आपको रिलीज किया जाएगा। एडमिशन काउंसलिंग आपको 31/5 को कंप्लीट कर लिया जाएगा, यानी कि इस दिन तक आपका जो है डॉक्यूमेंट वगैरह वेरीफाई कर लिया जाएगा। इसके अलावा जो भी क्लासेस है वो 1 अगस्त से स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो आप इसमें देख सकते हैं कि डायरेक्ट आपका एडमिशन है, किसी भी प्रकार से कोई भी इंटरव्यू यहाँ पे नहीं लिया जाएगा। इसी के अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि only candidate with valid GATE score can apply, यानी कि उनके गेट के स्कोर के बेसिस पे शॉर्ट लिस्टिंग होगा और उनका डायरेक्ट एडमिशन ले लिया जाएगा। अब हम ब्रांचेज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, कौन-कौन से ब्रांचेज यहाँ पे ऑफर की जा रही है। जैसे कि आप देख सकते हैं सबसे पहला ब्रांचेज है एमटेक बायो इन्फॉर्मेटिक्स, इसके लिए आपको 25 सीट है। अब हम देखेंगे बायो इन्फॉर्मेटिक्स में कौन-कौन से गेट पेपर एलिजिबल हैं, उसके बारे में आगे हम डिस्कस करते हैं। पहले हम कोर्स के बारे में समझ लेते हैं। नेक्स्ट आपका एमटेक ब्रांच है मटेरियल इंजीनियरिंग, इसमें भी आपको 18 सीट है। नेक्स्ट है नैनो साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ये भी एमटेक कोर्स है, इसमें आपको 18 सीट है। नेक्स्ट है आपका MTech in manufacturing science and engineering, इसके लिए 18 सीट है। एमटेक इंटीग्रेटेड सर्किट टेक्नोलॉजी, इसके लिए आपको 18 सीट है। MTech micro electronics and VLSI design, इसके लिए भी आपको 18 सीट है। अब हम देखते हैं कि इस कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए आपको कौन-कौन से गेट का पेपर चाहिए। इसके लिए मैं यहाँ पे आपको पहले डिस्कस कर लेता हूँ कि जो भी GATE qualified candidate during last three years only में अप्लाई, यानी कि अगर आप पिछले तीन साल में कभी भी गेट क्वालिफाइड हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहला है बायो इन्फॉर्मेटिक्स। बायो इन्फॉर्मेटिक्स में वैसे बच्चे अप्लाई कर सकते हैं जो बच्चे बी टेक, बी ई या M S C in bio informatics, biochemistry, biotechnology, applied microbiology, biology, biomedical genetics, bioscience, life science, life science botany, life science zoology, microbiology, agricultural science, biochemical engineering, bio medical engineering, biotech engineering, bio engineering, biological science and bio engineering, biomedical instrumentations, biosciences, bio engineering, biochemical engineering and B pharma. इसमें से कोई भी कोर्सेस अगर किया है तो वो बच्चे इसके लिए एलिजिबल है। इसके साथ ही साथ आपका 55% मार्क्स होना चाहिए। इसके अलावा आपका गेट में मतलब क्वालिफाइड होना चाहिए। गेट में कौन-कौन सा पेपर आपका एलिजिबल है इसके लिए आप देख सकते हैं। सबसे पहला है biotechnology BT, chemistry CY, chemical engineering CH, biomedical engineering BM, life sciences XL, environmental sciences and engineering ES and ecological ecology, ecology and evolutions EY। इसमें से अगर किसी भी आप पेपर में गेट में क्वालिफाइड हैं तो आप डायरेक्ट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और जो भी बच्चे एडमिट होंगे उनको गेट फेलोशिप दिया जाएगा according to A I C T E rule and norms. तो अभी इनको बारह हज़ार आठ सौ रुपया पर मंथ स्टाइपन मिलता है, तो आपको भी मिलेगा। नेक्स्ट आपका ब्रांचेज है मटेरियल इंजीनियरिंग। इसके लिए आपको मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है वो है either B E, B tech in mechanical, material, metallurgy, ceramic, chemicals, industrial productions, production manufacturing and nano technology, या आपका होना चाहिए M S C in chemistry, physics, material science, nano science. इसके साथ ही साथ आपका ये कोर्सेज में 55% मार्क्स आपका होना चाहिए। इसके अलावा आप किसी भी एक गेट पेपर में क्वालिफाइड होना चाहिए। इसमें से जैसे कि यहाँ पे Gate Score मांग रहा है एरो स्पेस इंजीनियरिंग में या फिर chemical engineering, production and industrial engineering, mechanical engineering, metallurgical engineering, chemistry, physics, engineering sciences. इसमें से किसी भी पेपर में अगर आपका क्वालिफाइड है आप तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं।
नेक्स्ट आपका ब्रांचेज है नैनो साइंस एंड टेक्नोलॉजी। इसके लिए आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन है B BTech in mechanical, material, metallurgy, ceramic, chemical, industrial, production, manufacturing and nano technology, या फिर आपका होना चाहिए M S C in chemistry, physics, material sciences, nano sciences. इसके साथ ही साथ आपका 55% मार्क्स होना चाहिए। इसके अलावा आप गेट क्वालिफाइड होना चाहिए। गेट में कौन-कौन से पेपर एलिजिबल है, ये इसमें है आपका aerospace engineering, chemical engineering, production and industrial engineering, mechanical engineering, metallurgical engineering, chemistry, physics and engineering sciences. Next आपका कोर्स है मैन्युफैक्चरिंग साइंस एंड इंजीनियरिंग। इसके लिए आपका जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो है B BTech in mechanical, material, metallurgy, industrial productions, manufacturing, aerospace. इसके साथ ही साथ आपका इसका कोर्स में 55% मार्क्स आपको चाहिए। इसके अलावा आपका Gate Score चाहिए किसी भी वैलिड, मतलब किसी भी पेपर में, जैसे कि यहाँ पे पेपर जो एलिजिबल है उसके बारे में मैं डिस्कस कर लेता हूँ। तो गेट पेपर जो एलिजिबल है इसमें है aerospace engineering, production and industrial engineering, mechanical engineering and metallurgical engineering. Next आपका एमटेक कोर्सेस है, इसका ब्रांचेज है इंटीग्रेटेड सर्किट टेक्नोलॉजी। इसमें आपका वैलिड Gate Score चाहिए, GATE score in electronics and communication engineering, instrumentation engineering, physics with either 60% aggregate marks और equivalent CGPA in B, BTech in electronics, instrumentations and control engineering, electronics and communication engineering, electronics and control system, electronics and information system, electronics and instrumentation, electronics engineering, electronics science and engineering, electronics technology, instrumentation, instrumentation and electronics engineering, instrumentation and control system and instrumentation technology. या फिर आपका 60% मार्क्स होना चाहिए और इसके इक्विवेलेंट सीजीपीए होना चाहिए MSc program in electronic science, electronics, applied electronics, electronics and communication, engineering physics and instrumentation, physics with electronics as one of the subject, radio physics, radio physics and electronics. इसके साथ ही साथ इन बच्चों को आपको जो भी बच्चे गेट के बेसिस पर एडमिशन हो रहा है इनको आपको ए आई सी टी के द्वारा जो मतलब फेलोशिप दिया जाता है वो बच्चे को फेलोशिप मिलेगा। अब जो लास्ट ब्रांचेज है वो है micro electronics and V L S I design. इसके लिए आपको वैलिड Gate Score चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में या फिर फिजिक्स या फिर आपके पास मतलब ये तो Gate Score चाहिए। इसके साथ ही साथ आपको at least sixty percent aggregate marks और equivalent C G P A in B E B Tech in electronics, instrumentation and control engineering, electronics and communication engineering, electronics and control system, electronics and information system, electronics and instrumentation, electronics engineering, electronics science and engineering, electronics technology, instrumentation, instrumentation and electronics engineering, instrumentation and control system, instrumentation technology, या फिर आपका 60% और एटलीस्ट 60% एग्रीगेट मार्क्स और equivalent C G P A in Master degree such as MSc in electronic science, electronics, applied electronics, electronics and communication, engineering physics, instrumentation, physics with electronics as one of the subject और रेडियो फिजिक्स या फिर रेडियो फिजिक्स विथ इलेक्ट्रॉनिक्स, ये सभी बच्चे एलिजिबल है। इसके साथ ही साथ जो भी बच्चे इसमें एडमिशन लेंगे उनको ए आई सी टी के द्वारा फेलोशिप भी दिया जाएगा। तो ये था आपका बेसिक Eligibility Criteria इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए। इसके अलावा अब हम और भी डिटेल्स आपका डिस्कस करने जा रहे हैं, जैसे कि ये आपका जो भी नोटिफिकेशन जारी किया गया था ये आपका अठारह चार से अप्लाई इसमें आप कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आप डायरेक्ट यहाँ पे आके इस नोटिफिकेशन को देख सकते हैं और यहाँ पे आप अप्लाई करने के लिए download detail notifications of PG program कर सकते हैं या फिर minimum qualifications and eligibility criteria for MTech देख सकते हैं। साथ ही साथ जो भी बच्चे यहाँ पे अप्लाई करेंगे उनको कुछ चार्जेज लगेगा रजिस्ट्रेशन फी, जिसमें जनरल कैटेगरी का 600 है, ई डब्ल्यू एस का 550 है, O B C N C L का 400 है and S C S T P W D का 275 रुपीज़ आपका रजिस्ट्रेशन फ़ी यहाँ पे लिया जाएगा। तो ये था University of Hyderabad में mtech admissions के बारे में कंप्लीट डिटेल्स। जिन बच्चों का भी गेट में कम स्कोर है वो बच्चे इस यूनिवर्सिटी को ऑप्ट कर सकते हैं। इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के बाद आपका काफ़ी चांसेस है कि प्लेसमेंट हो जाए। इस यूनिवर्सिटी का प्लेसमेंट काफ़ी अच्छा जाता है। तो आज की वीडियो में इसी के बारे में डिस्कस करना था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.